अस्सलाम वालेकुम, welcome to shab in kitchen. आज हम बनाएंगे Mutton Dalia। ये खिचड़ी की तरह रेसिपी है, लेकिन इसमें दालें नहीं पड़ती। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने ब्रोकन वीट लिया है, इसे अच्छे से वॉश करके हमने सोक करके रख लिया था। दो कप के करीब है ये। सबसे पहले हम इसे कुक कर लेंगे। एक पैन कुकर, प्रेशर कुकर लिया है मैंने, उसमें दलिया और पानी डाला है। सॉल्ट आप डाल दें अपने टेस्ट के हिसाब से। और इसे ढककर हमने तीन से चार विसल लगानी है। तीन से चार विसल में ये आराम से गल जाता है। दूसरी तरफ हम मटन की ग्रेवी तैयार करेंगे। मटन लिया है मैंने 750 ग्राम, विथ बोन है। प्रेशर कुकर लिया है मैंने दूसरा, उसमें मटन डाल देंगे। Two tablespoon ginger garlic, salt डाल देंगे आपके टेस्ट के हिसाब से। धनिया पाउडर है one tablespoon, red chilli powder है वन टीस्पून, हल्दी है हाफ टी स्पून, ब्लैक पेपर है हाफ टी स्पून, गरम मसाला है हाफ टी स्पून। यहाँ पर मिंट और ग्रीन चिली और कोरिएंडर की मैंने चटनी बनाई है। ग्रीन चिली आप अपने हिसाब से, टेस्ट के हिसाब से लें। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और इसे भी हमने प्रेशर लगाकर दो से तीन विसल हमने इसकी लेनी है लो टू मीडियम फ्लेम पर। गोश्त जब तक हमारा गल नहीं जाता तब तक हमने इसे पकाना है। दूसरी तरफ हमारा दलिया भी अच्छे से गल चुका है। मुझे फोर विसल में हुआ है कंप्लीट कुक। इसे मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है। इस पॉइंट पे आप इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे ही छोड़ूंगी। यहाँ पर मटन भी हमारा अच्छे से गल चुका है। इसे मैंने दूसरा पैन लिया है और थ्री टेबलस्पून ऑयल डाला है। इसके साथ हम इसमें मटन की ग्रेवी डाल देंगे। उसको अच्छे से हमने स्टर करना है जब तक ग्रेवी से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। ऑयल हमारा सेपरेट हो चुका है टू थ्री मिनट्स में। अब हम इसके अंदर दलिया डाल देंगे। फ्लेम हमारी लो टू मीडियम पर ही है और इसे अच्छे से हमने मिक्स करना है कम्प्लीटली। जब ये अच्छे से आपस में मिक्स हो जाए तब इसके अंदर हमने थोड़ा सा गरम मसाला स्प्रिंकल करेंगे हम ऊपर से, और इसे ढक कर हमने एक फाइव टू टेन मिनट्स पकाएंगे। बीच बीच में आप इसे चेक कर लें। फाइव मिनट्स हो चुके हैं, हमारा दलिया और गोश्त बिल्कुल मिक्स हो चुका है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। अब मैं इसे गार्निश करने के लिए मैंने यहाँ पर ब्राउन अनियन, धनिया और लेमन वेजेस लिए हैं। और ये एक खिचड़ी की तरह रेसिपी होती है ये, लेकिन खाने में बहुत ज़बरदस्त होता है। Eid के मौके पर आप इसे ज़रूर बनाएं। और अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, दुआ में याद रखिए। टिल then, अल्लाह हाफिज़।